दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने चैनल RealQuickAnalysis पर। चलिए अब जल्दी से चर्चा करते हैं हम अपने आज के टॉपिक की।
जैसे जैसे भारत में तेजी से सोलर प्लांट लगाए जा रहे थे, आप सभी ने हमेशा यह बात हाईलाइट करी है कि इन सोलर प्लांट के लिए 80% सोलर सेल्स और मॉड्यूल का इंपोर्ट किया जाता है, जिसमें सबसे अधिक आयात होता है चीन से। सोलर ऊर्जा के बल पर हम चले थे ऊर्जा के मामले में आत्मनिर्भर बनने, लेकिन सोलर सेल्स इंपोर्ट करके हम खाड़ी के देशों पर अपनी निर्भरता को चीन की ओर ट्रांसफर कर रहे थे। इसी बीच भारत के ऊपर से चाइनीज दोस्ती का नशा भी उतर गया। फिर क्या था, मोदी सरकार एक्शन में आ गई और उसने पहले सोलर सेल्स एंड मॉड्यूल पर लगने वाली कस्टम ड्यूटी में अनाप शनाप बढ़ोतरी कर दी, ताकि अप्रैल 2022 के बाद इन्हें चीन से इंपोर्ट करना मुनाफे का सौदा ना रहे। फिर बढ़ी हुई कस्टम ड्यूटी को दो साल बाद लागू इसलिए किया जा रहा है ताकि वर्तमान में जिन प्रोजेक्ट्स पर काम चल रहा है उनके ऊपर कोई नकारात्मक प्रभाव ना पड़े। और तो और भारत सरकार ने इन सोलर कंपोनेंट्स के लोकल प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए 4000 करोड़ की PLI सब्सिडी स्कीम भी घोषित कर दी। मतलब साफ है, सोलर मैन्युफैक्चरिंग कंपनियों के आगे PLI scheme की गाजर तो सोलर प्लांट कंपनियों के पीछे बढ़ी हुई कस्टम ड्यूटी की चाबुक चलाई जा रही है और परिणाम हमारे सामने है। दो अमेरिकन कंपनियों ने मिलकर एक नई कंपनी CubicPV का गठन कर लिया है, जो कि भारत में अगले पांच सालों में 10 gigawatt solar wafer and cells manufacturing करने के लिए 1.1 बिलियन डॉलर का निवेश करने जा रही है। सबसे अच्छी बात यह है कि इस कंपनी के पास स्पेशल solar wafer manufacturing की टेक्नोलॉजी है, जिसकी मदद से बहुत ही जल्दी, मतलब दिनों की तुलना में सिर्फ सेकंडों में solar wafer प्रोडक्शन हो सकता है और इस नई टेक्नोलॉजी से बनी सिलिकॉन वेफर की कॉस्ट भी कम होती है, क्योंकि कंपनी के अनुसार इस नई टेक्नोलॉजी में हाई प्यूरिटी सिलिकॉन का नुकसान नहीं होता है। पुरानी टेक्नोलॉजी के अनुसार प्रोडक्शन करने में यदि 10,000 टन सिलिकॉन इंपोर्ट करना पड़ता था, तो इस नई टेक्नोलॉजी की मदद से महज 5,000 सिलिकॉन इंपोर्ट करके उतना सिलिकॉन वेफर का उत्पादन किया जा सकेगा। कहने की जरूरत नहीं है, यदि ऐसा हुआ तो हमें सिलिकॉन इंपोर्ट पर विदेशी मुद्रा भी खर्च नहीं करनी पड़ेगी। दूसरे शब्दों में चीन पुरानी घिसी-पिटी टेक्नोलॉजी के बल पर सिर्फ लार्ज स्केल प्रोडक्शन करके अपनी कॉस्ट को कम करता था, लेकिन यह अमेरिकन कंपनी एडवांस्ड टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके चीन के मुकाबले कम समय और वाजिब कीमत पर भारत में उत्पादन करने जा रही है। और तो और CubicPV भारत में ही ऐसी कंपनी का गठन करने जा रही है जिसका पूरा मैनेजमेंट और वर्कर्स इंडियन होंगे, ताकि उन्हें भारत में ऑपरेट करने में कोई दिक्कत ना हो। अब आपको लग सकता है दोस्तों कि मैडम आज कहाँ से यह कंपनी उठा लाई। तो दोस्तों CubicPV में बड़ी मात्रा में इनडायरेक्ट निवेश मुकेश अंबानी जी ने किया हुआ है। अब आपको समझ आ गया होगा कि हम यहाँ पर कोई हवा हवाई बातें नहीं कर रहे हैं। मुकेश भाई की पूरी ताकत CubicPV के पीछे है। अमेरिकन टेक्नोलॉजी को जब रिलायंस का एग्जीक्यूशन पावर मिलेगा तब आएगा चीन को असली मजा।
अब आप ही बताएं, यदि मोदी सरकार ने इम्पोर्ट ड्यूटी की लाठी और PLI scheme की गाजर ना टांगी होती तो क्या आज हम यह सब बातें कर रहे होते? ना मुकेश अंबानी CubicPV में निवेश करते और ना ही वह भारत आती। उल्टा कहीं ऐसा हो जाता कि CubicPV अपना प्लांट चीन में लगा रही होती और हम सिर्फ चीन की तारीफें भारतीय अखबार में पढ़ रहे होते। वैसे भी दोस्तों, हमने कई बार चर्चा की है कि अमेरिका और ताइवान की कंपनियों ने ही चीन को ग्लोबल फैक्ट्री बनाया है और चीन फालतू में क्रेडिट खोरी करता था। लेकिन अब जमाना बदल चुका है। अब अमेरिका और ताइवान की कंपनियां भारत में फैक्ट्री लगा रही हैं और हम उनका दिल से स्वागत करते हैं। दोस्तों, यहाँ पर कहना बहुत जरूरी है कि हर अच्छे काम को पूरा होने में समय लगता है, इसलिए कृपया धैर्य रखें और मोदी जी को समय दें।
तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। आई होप आपको हमारा आज का टॉपिक पसंद आया हो। यदि आपको ये वीडियो पसंद है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करके शेयर ज़रूर कीजिए। साथ ही हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। अब आप हमारे इस चैनल की मेंबरशिप भी ले सकते हैं। Thank you for watching this video friends.